कहा था कि आपने सी एस एस का एग्ज़ाम जो है वो पास कर लिया और उसके हवाले से भी कुछ क्वेश्चन हमने आपसे पूछे थे, ठीक है। तो मुझे बताएं कि ज़्यादातर लोग ये चाहते हैं कि CSS में जाएं और एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी भी तैयारी भी बहुत करते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा कि बहुत तैयारी करते हैं लेकिन वो पास नहीं होते, पहले भी दूसरे में भी, और फिर वो डिसहार्ट हो जाते हैं। तो आपको क्या लगता है कि हमारे लोग क्या गलती करते हैं तैयारी के वक्त में एग्ज़ाम के लिए?
जी, एग्ज़ाम की जो तैयारी है बिल्कुल लास्ट टाइम भी मैंने बताया था कि स्ट्रेटजाइज करके हमने इस चीज़ को लेके चलना होता है। तो अमूमन जो एस्पिरेंट्स गलती करते हैं वो Subject selection में करते हैं।
अच्छा,
जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो सम टाइम ऐसे होते हैं कि जो देखा देखी में लोग सब्जेक्ट्स ऑप्ट कर लेते हैं।
देखा देखी में कि अगर किसी ने पढ़ा है उनको कहा कि मैंने तो ये सब्जेक्ट लिए हैं, तो वो भी उस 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 हवाले से कह रहे हो?
देखा देखी में नहीं, फॉर एग्जांपल इसमें ऑप्शनल एक तो कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं जो छः पेपर्स होते हैं कंपलसरी होते हैं, ठीक है, और छः आपके सब्जेक्ट्स होते हैं जो ऑप्शनल होते हैं।
जी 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 जी।
अब वो ऑप्शनल सब्जेक्ट हर स्टूडेंट का अपना एप्टीट्यूड है। एक स्टूडेंट का बैकग्राउंड इंजीनियरिंग का है, एक का डॉक, एक डॉक्टर है, एक का, आ, कोई किसी और सब्जेक्ट में उसकी स्पेशलाइजेशन है।
हाँ,
तो अब वो देखते हैं कि लास्ट टाइम जेंडर स्टडीज़ में नंबर बहुत अच्छे आए हैं, अब वो है इंजीनियर, उसने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा टेक्निकल स्टडीज़ में गुजारा है। वो ऑल द सडन वो कहता है कि यार उस सब्जेक्ट में नंबर अच्छे आ रहे हैं तो वाई वाई नॉट मैं उसको ऑप्ट कर लेता हूँ। तो उस ऑप्ट करने के चक्कर में वो अपनी जो फोकस होता है, जी बिल्कुल, वो जो फोकस होता है वो लूज़ कर बैठता है और वो उस तरीके से तैयारी नहीं कर पाता।
ज़की जी जी,
एक तो ये बुनियादी फैक्टर है। दूसरा ये कि तैयारी का जो मैकेनिज़्म है, लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था कि वो स्टूडेंट्स जो है वो खुद से वो करना स्टार्ट हो जाते हैं, पास्ट पेपर्स देखते हैं और अपने ही तई वो अपना ही एनालिसिस देना स्टार्ट हो जाते हैं। अपनी अब हर सब्जेक्ट की एक पैराडाइम, उसके एनालिसिस का भी एक स्ट्रक्चर होता है। अब आप अगर आप करंट अफेयर एक सब्जेक्ट है हमारा, ठीक है, अब करंट अफेयर का जो पेपर अटेम्प्ट करने के तरीका है वो डिफरेंट है, इंटरनेशनल रिलेशन का पेपर अटेम्प्ट करने का तरीका डिफरेंट है।
हाँ, हम्म हम्म हम्म
अब कमोबेश सवाल एक जैसे होते हैं।
अच्छा,
फॉर एग्जांपल आप जिस तरह एक प्रेवलेंट इशू चल रहा है रशिया का और यूक्रेन वॉर का, अब वो करंट अफेयर में भी आ सकता है, वो करंट अफेयर में भी आ सकता है उसका क्वेश्चन, और उसका क्वेश्चन उसमें भी आ सकता है इंटरनेशनल रिलेशन में भी।
जी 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 हाँ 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 सही है, जी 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 जी
अब करंट अफेयर में जो क्वेश्चन आएगा उसको ऑप्ट करने का तरीका उसका और होगा, और इंटरनेशनल रिलेशन में जो क्वेश्चन आएगा उसका उसको अटेम्प्ट करने का तरीका और होगा।
तरीका और होगा। ओके
अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं गलती, वो जिस तरीके से एक ही जो उन्होंने रट्टा मारा होता है या जिस जो उन्होंने माइंड बनाया होता है,
ओके, रट्टे की आपने बात की तो रट्टा लगाया जा सकता है, इसमें कितना हेल्पफुल है?
जी बिल्कुल ये रट्टा बिल्कुल हेल्पफुल। अब आपने देखा होगा, अब सॉरी अगर कोई मेरा डॉक्टर्स मेरी इस ट्रांसमिशन को देख रहे होंगे, maybe they get offend, लेकिन अब डॉक्टर जो होते हैं वो रट्टे में बड़े पक्के होते हैं, क्योंकि हम इंजीनियर्स जो होते हैं हम टेक्निकल हर चीज़ को कॉन्सेप्चुअल देख के चल रहे होते हैं।
जी <laughs> अच्छा, ओके,
डॉक्टर्स के कॉन्सेप्ट आते हैं जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं। पहले वो रट्टे काफ़ी उनकी जो स्टडीज़ होती है वो रट्टे पे मुनहसर होती है। तो वो उनके लिए CSS में क्वालिफाई करना कदरे आसान है क्योंकि उनका दिमाग उनकी जो स्टडीज़ ऑलरेडी हो चुकी होती है प्रैक्टिस हो चुकी होती है तो उनके पास फैक्ट्स एंड फिगर्स और बाकी वो चीज़ें याद करना काफ़ी आसान होता है।
ओके। वो प्रैक्टिस हो चुकी होती है हाँ। जी जी।
तो रट्टे का बहुत मैंने आपको लाइव एग्जांपल बता दिया।
और आपकी तरह इंजीनियर्स के लिए फिर?
इंजीनियर्स जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा क्वालिफाई करते हैं और एलोकेट होते हैं। उनकी वजह ये कि उनकी जो एनालिटिकल स्किल होती है और उनका जो क्रिटिकल एनालिसिस होता है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है।
हम्म
क्योंकि वो हर चीज़ को टेक्निकल तरीके से वो अटैम्प्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल अब पावर पावर एक क्वेश्चन आ जाता है कि इंटरनेशनल रिलेशन में एक टर्म है पावर जो ताकत है।
हम्म हाँ।
अब मैं इंजीनियर था, ठीक है, अब मैंने इसका जो इंट्रोडक्शन में पैराग्राफ बनाया था, अब पावर का अगर आप इंजीनियरिंग टर्म में यूज़ करें तो power equal to work done by time.
हम्म।
अब मैंने इसको ये लिखा कि आप वही कंट्री पावरफुल हो जाता है जो ज़्यादा काम करवा सकता है लेस टाइम में, यानी इसकी इतनी अथॉरिटी होती है। अब अमेरिका को देख लें, वो जस्ट कहता है कि हो जा तो हम सारे मुल्क कर देते हैं, यानी less
अब अमेरिका लेस टाइम हम चाइना को ले सकते हैं हम ज, ज, जापान जो है वो बहुत बड़ा एग्जाम्पल है उनके ऊपर मतलब एटम उसके के बाद उन्होंने ख़ुद को किस तरह स्टेबल किया एंड फिर उसके बाद चाइना को आप देख लें ठीक है।
less time
तो आपकी आईफोन से लेके आपकी जितनी भी इस तरह की चीज़ें हैं वो मतलब देख लें आप कोविड में पेंडेमिक में सब मुल्कों की इकॉनमी जो है वो शेक कर गई एक्सेप्ट चाइना।
चाइना एग्जैक्टली
उसने सिस्टम ऐसा बनाया हुआ है वो काम ही ऐसे करते हैं।
काम ही ऐसे करते हैं। तो बेसिकली हम जो क्वेश्चन आपने किया था तो ये इस तरह के अब दो रट्टे की बात हुई थी, फिर टेक्निकल आपने अटैम्प्ट करने की बात हुई थी, तो ओबियसली आपको एज मिलता है अगर आप क्रिएटिव थिंकर हो और आप अपनी सोच को एक नए जाविये से एक्सप्रेस कर सकते हो।
हम्म हम्म, सही। हाँ। ओके। अच्छा कुछ ऐसे भी तो होते हैं कि वो कहते हैं कि हमने अच्छी तैयारी की थी जब हम जाते हैं तो हमें चीज़ें भूल जाती हैं।
लेकिन ये तो एक ह्यूमनली हर इंसान के साथ ये तो ये तो कोई ऐसी अजीब बात नहीं है।
और ये थ्योरी कितनी यूज़फुल है CSS के एग्ज़ाम में कि जब हम स्कूल में एग्ज़ाम कर जाते थे या यूनिवर्सिटी में तो कहते थे कि सबसे पहले वो क्वेश्चन आप लिखें जो आसान हो एंड मुश्किल को बाद में छोड़ दें। तो CSS में भी ऐसे ही है।
नहीं नहीं बिल्कुल यही ये कुछ ऐसे रूल्स होते हैं जो आपको डे वन से वही चलते आ रहे होते हैं एंड तक।
अच्छा और वो हेल्पफुल है।
वो हेल्पफुल हैं, बिल्कुल हेल्पफुल हैं।
ओके।
First impression is the last impression. जब आप अच्छा सवाल अटैम्प्ट करेंगे पहला और अच्छे तरीके से जिस पे आपकी ग्रिप है, तो आप एग्जामिनर को मजबूर करेंगे कि वो आपका आंसर पढ़े।
जी जी। हम्म।
और
इंग्लिश का अच्छा होना कितना मैटर करता है?
बहुत मैटर करता है क्योंकि जो कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है वो है ही अंग्रेज़ी का इम्तिहान है, और जितनी आपकी अंग्रेज़ी मजबूत होगी, जितना आपकी ग्रिप होगी स्ट्रक्चर पे बेसिकली, इतना ही, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा जो कॉलोनियल कंट्रीज़ हैं सी एस एस बेसिकली एक मॉडल है ना जो हमें ब्रिटिश ने दिया है।
ओके। हम्म जी।
तो अब जितने भी कॉलोनियल मेंटालिटी ऑब्वियसली वो एक अलग डोमेन आ जाएगी लेकिन हमने उसी सिस्टम को लेके चल रहे हैं। हमारा जो आ, सरकार की जो आ, पेपर
हम वापस आएंगे। हफ्सा हमारे साथ कॉल पर हैं कलर कहार से।
अच्छा।
हैं? हम लेते हैं जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी हफ्सा खुश आमदीद कैसी हैं आप? ठीक हैं?
जी सर बिल्कुल ठीक ठाक आप सुनाएँ?
अल्लाह का शुक्र रमज़ान कैसे गुजर रहा है आपका?
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा है।
शुक्र। अच्छा ये बताएं कि आपने कॉल की है तो कोई बात करना चाहेंगी कोई सवाल करना चाहेंगी?
जी सर से पूछना था कि जो बिल्कुल इनिशियल हैं मतलब जिनको कोई अभी कंसेप्ट नहीं है कि उन्होंने किस तरह तैयारी करनी है या किस तरह से उन्होंने स्टेप लेना है तो पहला स्टेप वो क्या लें कहाँ से स्टार्ट करें CSS को?
जी।
देखिए अगर आप बिल्कुल फ्रेश एस्पिरेंट हैं जिसने अभी कोई इसका बैकग्राउंड नहीं है तो सबसे पहले तो उसने अपना दिमाग बनाना है कि क्योंकि ये एनालिटिकल मैंने बार बार कह रहा हूँ कि इस पर अटैम्प्ट करनी होती है। आप अखबार पढ़ें। आप अखबार पढ़ें आपको हालात हाज़रा के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। आपको पता चलेगा कि क्या क्या इश्यूज़ हैं जो दुनिया में इस वक्त चल रहे हैं। एक तो आपका एक ब्रॉडर टर्म में आपको
So for that um, uh, they need to read the uh, English अखबार और का और का <laughs> उर्दू इंग्लिश पश्तो मेरी मिक्स हो गई है और या फिर हम उर्दू का अखबार पढ़ें।
नहीं नहीं बिल्कुल इंग्लिश इंग्लिश अखबार पढ़ें उससे ये फ़ायदा हो जाएगा कि ख़बरें तो बराबर बराबर ही होती हैं एक जैसी ही होती हैं उससे उनको एक वोकेबलरी उनकी इंक्रीज़ हो जाएगी बेहतर हो जाएगी उनको स्ट्रक्चर का पता चल जाएगा।
Okay. बेहतर होगी हाँ।
जिस तरह डॉन है ऑब्वियसली वो कई नज़रों से गुजर के वो स्क्रिप्ट लिखा जाता है तो उसके उनको थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाएगा।
जी। Exactly.
प्रोवाइडेड that कि आप इस तरह कर चुके हैं अब अब नेक्स्ट स्टेज पे आ गए हैं तो फिर आप इंग्लिश पे ना
मेरे ख्याल में हफ्सा अपने लिए शायद पूछ रही थी।
जी?
तो हफ्सा शायद अपने लिए पूछ रही थी मेरे ख्याल में कॉल पे अभी नहीं है लेकिन हफ्सा जो कॉलर थी मेरे ख्याल में वो अपने लिए पूछ रही थी कि फ्रेश हैं तो वो कह रही हैं कि मैं स्टार्ट कैसे लूँ?
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली
होता है ना इंसान को समझ में कि मैं स्टार्ट कहाँ से लूँ? जी।
मैं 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 इसी तरह के कैंडिडेट्स को एड्रेस कर, कर रहा हूँ कि जब आप ये कर चुके हैं कि आपको एक थोड़ा सा नॉलेज आ गया कि क्या कुछ किस तरह के अभी इस वक्त दुनिया में क्या कुछ चल रहा है डोमेस्टिकली क्या चल रहा है इंटरनेशनली क्या चल रहा है उसके बाद फिर आपने अपनी इंग्लिश पे तवज्जो देनी है स्ट्रक्चर उसको इम्प्रूव करना है और उसके बाद आपने राइटिंग प्रैक्टिस करनी है ठीक है छोटे छोटे पैराग्राफ लिख के फिर then you have to get it checked
जी जी जी। जी जी। तवज्जो देनी है ओके। Okay. Okay. ओके। Okay क्या आपने जो लिखा है ठीक है ठीक है।
जो बस ज़रूरी है ज़रूरी है कि आपने क्या सही लिखा है। फिर उस छोटे छोटे पैराग्राफ्स के बाद आपकी एक एक स्किल सेट इन्हेंस हो जाएगा।
Okay.
फिर आप उसके बाद आ जाएं सब्जेक्ट्स पे कि अब हमने कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं।
ओके।
फिर मैं वो जो पहले बात कर चुका एक डॉक्टर है एक इंजीनियर है या एक पब्लिक पॉलिसी का है, फिर उस हिसाब से काफ़ी सब्जेक्ट्स के ऑप्शन हमारे पास मौजूद होते हैं।
तो हफ्सा को ख़ुद पता हो कि मैं एक्सपर्टीज़ किस चीज़ में, किस फील्ड में है और उस उस उसको देखते हुए फिर अपने सब्जेक्ट्स जो हैं वो चूज़ करें।
सेवेंटी परसेंट इनको खुद पता होगा, सेवेंटी परसेंट इनको खुद पता होगा कि मेरी एक्सपर्टीज़ किन चीज़ों पे है, और थर्टी परसेंट जो होगा वो किसी सीनियर से ये रहनुमाई लेंगी।
हाँ हाँ हाँ
फॉर एग्जांपल जिस तरह अभी इन्होंने मुझसे पूछा, फिर किसी और सीनियर से ये पूछेंगे कि जी मेरे ये मेरी डोमेन है, लेकिन हाँ मेरा इंटरेस्ट इसमें भी इतना है, तो क्या मेरा वो, फॉर एग्जांपल मैं पंजाबी, अब मैं इंजीनियर मैंने पंजाबी लिया,
हाँ ठीक है। अच्छा ये बताएं कि अगर आ, किसी अकेडमीज़ बहुत ज़्यादा हैं जो तैयारी करवाते हैं तो वो भी हेल्पफुल हैं वो?
बहुत हेल्पफुल है अकेडमीज़, क्योंकि अब शॉर्ट टाइम में एक दो चार महीने के टाइम में आपको तकरीबन सारा कोर्स कवर करवा देती हैं, सारा course cover.
अच्छा टाइम में। Thank you very much Talha Zubair, thank you very much, जज़ाकल्लाह जी, आप आए, इतना खूबसूरत नात हमें सुनाया।
Thank you,
फिर जैसे आ, हमारी कॉलर थी सर की, बहुत सारे लोग उनकी नॉलेज में आपने इजाफ़ा किया, उनको बताया। Thank you very much ji.
thank you, thank you.
लिदुन को उस पर को शांति ब्रेक।